स्वागदे दोस्तों आप सभी को टिकराच यूटूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A90 5G या फिर किसी भी Samsung Mobile में यदि आपका network का problem आ रहा है इस वीडियो में मैं आपको step by step guide बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रही है और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिगा और दोस्तों यहां पर यदि आप online पैसे कमाना चाहते तो वीडियो description लिंक चेक आउट कर सकते तो दोस्तों चलिए बिना देर की हुए शुरू करते तो दोस्तों यहां पर क्या होता है कि हमें बहुत बार क्या होता है कि हमें अपना solve करने के लिए मैं आपको यहां पे कम से कम 3-4 solution बताऊंगा जिसके मदद से आप अपना problem को definitely solve कर सकते हैं हैं दूस्तो सबसे ना है आपको मुबाइल का settings पे छाएगा और उसके बाद में आपको सबसे पहले connection का option मिलेगा connection के ऊपर क्लिक की जिएगा और यहां पे है आपको सिम-kart manager मिलेगा उसके ऊपर क्लिक की जिएगा और यहां पर आपको नेट्वर्क मोड का ओप्शन दिखाए देगा यहां पर आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको काफी सारा ओप्शन दिखाए दे रहा है जिसके आप देख सकते हो को यहां पर आपको सिलेक करना है एल तो यह आपको करके रखना है यहां पर वापस चले जाईए और वापस बेग जाने के बाद में दूस्तों यहां पर आपको क्या करण करना है और एक बार आपको वापस चले जाना है और यहां पर आपको जाना है दोस्तों मोबाल नेट्वर्क पे मोबाल नेट्वर्क पे जाने के बाद में दोस्तों यहां पर आप देख सकते सिम वान सिम टू तो यहां से भी आप जो है वह सेलेक्ट कर सकते ठीक है और यहां यहां पे दोस्तों आपको network operators दिखाए जा रहा है, simply यहां पे क्लिक किजगा, और दोस्तों यहां पे आपको दो option दिया जाता है, आपका network की use करने के लिए, एक हो गया automatically और दूसरा हो गया manually, अब यहां पे दोस्तों आपको जो preferable है, वो जो है आपका यहां पे automatically है, तो यहा आपका already automatically है, तो आप manually select कीजगा, manually select करने के बाद में, आपका mobile जितना भी नजदी के आपका tower है, वो यहां पे detect कर लेगा, आपका जो भी network है, वो show करेगा, तो manually select करके आप जो है, अपना network को setup कर सकते हैं, लेकिन वो ज्यादा देर तक नहीं चलता है, ठीक है, क्योंकि जह यहां तक automatically select नहीं होगा, तो वो manually ज्यादा तक सही से नहीं रहता, लेकिन कुछ देर के लिए आप अपने home network में वो इस्तेमाल कर सकते हैं, तो दोस्तों यह आप यहां से आपके हिसाप से कर सकते हैं, अभी हम back चले जाते हैं, दोस्तों यह दो करने के बाद में, आपका problem definitely soulfulness चाहिए, बाइचेंस से दी नहीं होता है, तो दोस्तों मैं आपको suggest करूँगा कि एक बार आप जो है, अपना mobile का network में जाके SIM card में चले जाए, और SIM card को एक बार आप बंद कर दीजेगा, ठीक है, आपका SIM card को एक बार आप यहां पे बंद कर दीजे, तो यह बंद करने के आपका problem solve हो जाना चाहिए, ठीक है, यह तीन solution करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए, by any chance दोस्तों यह दिए आपको फिर भी network से related problem आ रहा है आपके mobile में, तो simply आप अपने mobile का settings पे चले जाए और यहां पे दोस्तों देखिए, लास्ट एक option बचा है, जो कि यहां प हमें software update करने का option दिया गया है, software update पे चले जाएए, और software update पे चले जाने के बाद में download and install या फिर last update यहां पे download and install पे click कीचेगा, और यहां पे आपका software update चेक होगा, ठीक है, कभी-कभी क्या होता है, कि हमारे अपने handset पर क्या होता है, कि हमें problems निकल जाता है, तो इसलिए company network related काफी कुछ नया लाता है, काफी कुछ नया feature लाता है, तागि हमारा network सही से काम कर पाए, तो इसलिए यह आपका system आपको update मांगता है, तो आपको यहां पे update कर लेना है, क्योंकि मेरा यहां पी already updated है, तो मुझे updated करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है, यहां आप कर सकते है दोस्तों, और दोस्तों यहां पी देखिए, दोस्तों, लास्ट एक बचता है, यह software update करने के बाद में तो definitely आपका problem solve हो जाएगा, अभी last option है, यह आप अपना mobile को reset करना चाहते हैं, reset account backup कर लिजेगा, और उसके बाद में backup and restore पे चले जाके, यहां पे data वगेरा restore कर सकते है, यह करने के बाद में आपका problem solve हो जाएगा, लेकिन यह last option है, अभी दोस्तों, यह सारा कुछ करने के बाद में भी problem आपको फिर भी show होता है, तो आपको में lastly suggest करना चाहूंगा, कि आप अपने network operator से बात कीजेगा, कभी-कभी क्या होता है, कि उनके तरफ से server down होता है, या फ इस वजे से भी आपको problem हो सकता है, वो case में तो आपको technician को visit करके आपको mobile दिखाना होगा, ठीक है, तो यह था दोस्तों completely solution, उमीद करता हूँ कि आपको video पसंद आया होगा, thanks for watching.